नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sonad study point के ऊपर। बात करने वाले हैं इस सेशन के अंदर pharmacist भर्ती से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना के बारे में इस सेशन में चर्चा करने वाले हैं। pharmacist भर्ती, अन्य राज्यों की फर्जी डिग्रियों से रजिस्ट्रेशन का मामला खुलासा होने के बाद सरकार ने अजय पाठक को रजिस्ट्रार लगाया। सरकार भर्ती कराना चाहती है, सभी की भूमिका भी जांचेंगे चिकित्सा मंत्री। चार हजार से अधिक दस्तावेज की होगी जांच, एक महीना लगेगा रजिस्ट्रार। जी हाँ दोस्तों, सरकार भर्ती कराना चाहती है, लेकिन इसमें टाइम लग सकता है क्योंकि सभी जो चार हज़ार से ज़्यादा जो डॉक्यूमेंट्स है उनकी जांच होगी। pharmacist भर्ती होने से पहले फार्मेसी काउंसिल की ओर से हुई गड़बड़ियों को लेकर हजारों अभ्यर्थियों में रोष है और वे सिफू के बाहर तीन दिन से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। सभी उम्मीद लगाए बैठे हैं कि जल्दी से जल्दी प्रोविजनल लिस्ट जारी हो, लेकिन सरकार की ओर से कोई संतोषजनक जवाब नहीं हो आने से हर दिन आस खोते जा रहे हैं। इधर सरकार ने drug controller first Ajay Pathak को फार्मेसी काउंसिल के रजिस्ट्रार के पद की जिम्मेदारी सौंपी। रजिस्ट्रेशन के लिए किए जाने में की गई धांधली लिस्ट कब जारी होगी या नहीं होगी, दोषियों पर क्या कार्रवाई होगी, इसी को लेकर दैनिक भास्कर ने चिकित्सा मंत्री परसादी लाल मीणा और नवनियुक्त रजिस्ट्रार अजय पाठक से सवाल जवाब किए। हम फिर से रजिस्ट्रेशन वेरीफाई करा रहे हैं मंत्री प्रसादी। सवाल, pharmacist भर्ती को लेकर सरकार ने बड़े बड़े दावे किए थे, अब प्रोविजनल लिस्ट भी जारी नहीं की जा रही, ऐसा क्यों? मंत्री, सरकार भर्ती कराना चाहती है और करेगी, लेकिन यह संभव नहीं है कि गलत तरीके से रजिस्ट्रेशन करा चुके अभ्यर्थियों को नौकरी दे दी जाए। हम फिर से रजिस्ट्रेशन वेरीफाई करा रहे हैं, इसके बाद ही लिस्ट जारी करेंगे। सवाल, क्या सरकार जल्दी प्रोविजनल लिस्ट जारी नहीं कर सकती क्योंकि अगले कुछ दिनों में आचार संहिता लगने वाली है, हजारों अभ्यर्थियों के भविष्य का सवाल है। आचार संहिता की वजह से भर्ती नहीं अटकेगी, हम कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी छटनी हो जाए और प्रोविजनल लिस्ट जारी हो सके। सवाल, फार्मेसी काउंसिल ने बिना डॉक्यूमेंट्स जांचे फर्जी तरीके से रजिस्ट्रेशन कर दिए, सरकार क्या करेगी? मंत्री, पूर्व रजिस्ट्रार नवीन सांगी सहित एक हर एक की संदिग्ध भूमिका की जांच कराई जाएगी। नवीन सांगी को हटा दिया गया है और ये भी पता किया जा रहा है कि कितने फर्जी रजिस्ट्रेशन हुए हैं। अभ्यर्थियों के दस्तावेज जांच एक बड़ा टास्क, समय लगना लाजमी। रजिस्ट्रार। सवाल, अभ्यर्थियों के भविष्य का सवाल दस्तावेजों की जांच पर है, इसे कम से कम कितने समय में कर देंगे? रजिस्ट्रार, करीब साढ़े चार हजार अभ्यर्थियों के दस्तावेजों की जांच कराना एक बड़ा टास्क है, इसमें समय लगना लाजमी है, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि अधिक से अधिक समय देकर जल्दी से जल्दी कम से कम एक महीना सभी के दस्तावेजों की जांच कर ले।
सवाल, जांच किन अधिकारियों को लेंगे, क्योंकि काउंसिल की ओर से तो पहले ही गड़बड़ियां हो चुकी है। रजिस्ट्रार, जांच में ड्रग विभाग के अधिकारी शामिल होंगे, अभी जो काउंसिल मेंबर है उन्हें शामिल नहीं करेंगे। सरकार ने विश्वास जताया है कि काम जल्दी पूरा करेंगे। सरकार ने हर बार भरोसा जताया, आप अभ्यर्थियों की उम्मीदों पर कितना खरा उतरेंगे? रजिस्ट्रार, सरकार चाह रही है कि जल्दी से जल्दी जांच हो ताकि अभ्यर्थियों को मौका मिल सके। हमने इसके लिए आज ही प्रक्रिया शुरू कर दी। सीफू पर धरना प्रदर्शन जारी। प्रदेश भर में जयपुर पहुंचे pharmacist ने रविवार को धरना और अनशन जारी रहा। फर्मा यूथ वेलफेयर संस्थान के अध्यक्ष प्रवीण सेन ने बताया कि प्रतिनिधि सीएमआर से मिलने गया, उन्हें खेम सिंह गहलोत, देवेंद्र सेन, संजीव गहलोत और विनोद नेरिया थे। तो pharmacist के भर्तियों के अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है कि सरकार भर्ती कराने के लिए तत्पर है, लेकिन कुछ फर्जी अभ्यर्थियों का रजिस्ट्रेशन होने के कारण फर्जी अभ्यर्थियों का रजिस्ट्रेशन होने के कारण सरकार फिर से 4000 दस्तावेजों की जांच करेगी, जिससे कि एक भी फर्जी अभ्यर्थी इसके अंदर ज्वाइनिंग नहीं ले सके, इसके अंदर नौकरी नहीं लग सके। इसलिए एक महीने का कम से कम और टाइम लगेगा। चिकित्सा मंत्री परसादी लाल मीणा और रजिस्ट्रार, जो नए रजिस्ट्रार अजय पाठक बने हैं, उन्होंने ये बात कही और कल से ही काम चालू हो गया है। अब एक महीना तो लगेगा और इस भर्ती सरकार की कोशिश है कि भर्ती को आपकी आचार संहिता में अटकने नहीं दे, इसके लिए सरकार पूरी कोशिश करेगी। तो ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना थी pharmacist जो अभ्यर्थी है, स्टूडेंट है, उनके लिए कि आपकी भर्ती को एक महीना और टाइम लगेगा दस्तावेज सत्यापन में, और जो फर्जी अभ्यर्थी पाए जाते हैं उनके विरुद्ध कार्रवाई भी होगी। ओके, धन्यवाद।